बच्चों, हमारे सामने एक मुंबत्ती है, एक पैंसिल है, एक ड्रॉइंग शीट है, स्केल है, एक माचिस है ये वस्तू हमें दिखाई दे रही है, क्यों? क्योंकि इस कमरे में प्रकाश है हम अच्छी तरह से जानते हैं, जब प्रकाश कיסी वस्टू से तकरा कर हमारी आँखों में पहुशती है, तो उस वस्टू का प्रतिबेम हमारी आँखों में बनता है और वो वस्टू हमें दिखाई देती है तो क्या इन वस्तु को मैं उठा कर किसी ऐसे कमरे में ले जाओ जह पूरी तरह से उजाला हो तो ये वस्तु हमें दिखाई देंगी नहीं न, क्यों? क्योंकि प्रकाश यो है वो सरल रेखा में गमन करती है और इन वस्तों से टकराने वाली प्रकाश हमारी आखों तक नहीं पहुच पाती इसलिए वस्तों हमें बिल्कुल भी दिखाई नहीं देती है यदि इस में कमरे में अंधेरा कर दो और इस मोमबत्ती को जलाओ इस पैंसिल को इस मोमबत्ती के सामने रखो और ये प्रकाश की किरनों को इस वाइट ट्राइंग शीट तक पहुचने नहीं देगा जिसके कारण उस जगे पर अंधेरा हो जाएगा जिसके कारण इस पैंसिल की छाया हमको इस वाइट राइंग शीट पर दिखाई देती है तो हम एक प्रयोग द्वारा या स्पष्ट करते हैं या देखते हैं या समझते हैं कि किस प्रकार छाया बनती है और जब पैंसिल को हम मुम्बत्ती के पास ये दूर करते हैं या परदे को हम मुम्बत्ती के पास ये दूर करते हैं तो उसके आकार में क्या परिवर्तन होता है इस प्रयोग के साहता से हम यहां जानेंगे कि प्रकास जो है सरल रेखा में गमन करती है और इस प्रयोग की साहता से हम रेखा गणित को उप्योग करकर एक ऐसे सुत्र का निधारन करेंगे एक ऐसे सुत्र को बनाएंगे जिससे कि हम किसी भी वस्तू के बनने वाले छाया का आकृती, प्रकृती और इस्थान का सटिक अनुमान असानी से लगा सकेंगे। तो चलिए प्रयोग करते हैं। इस प्रयोग को करने के लिए सबसे पहले हमने इस पैंसिल पर एक औल पिन लगा लिया है। कि जब भी हम इस पैंसिल की लंबाई ना पें तो हम इसकी लंबाई इस पिन और इस पैंसिल के शिर्ष तक ना पेंगे। वैसे ही जब इसकी छाया इस ब्राइंग शिट पर बनेगी तो इस छाया की लंबाई हम उस पिन और उस छाया की अंतिम छोर तक ना पेंगे। इसके लिए सबसे पहले हम इस पैंसिल की लंबाई को इस पिन से नापते की है अब हम इसकी छाया की लंबाई स्केल की सहता से नापेंगे हमने इस टेबल पर एक स्केल बनाया है जिसमें हमने इंचों से निर्धारण किया है हम सबसे पहले मुंबत्ती को जीरो पे रख देते हैं फिर इस कमरे में अंधिरा करेंगे इस मुंबत्ती को जराएंगे और और फिर हम इसकी दूरी को मुंबत्ती से परिवर्तित कर करके देखेंगे कि इसकी छाया क्या कार में क्या पदलावाता है, क्या परिवर्तन होता है, तो चलिए, पहले हम इस कमरे में अंधेरा कर देते हैं, तो चलो, अब हमने कमरे में अंधेरा कर दिया, और अब ये मुंब पजार्ती जलाते ही, इस Pencil की छाया इस पश्ट हमको इस वाइट शीट पर दिखाय दे रही है, अब हम इस छाया के आकार को नापते हैं, जिस प्रकार हमने Pencil के आकार को इस All Pin और शीरस तक का नापता, वैसे हम छाया को भी इस All Pin की छाया और इसके शीर्स तक नापते हैं, अब ये पैंसिल 21 इंच पर रखा गया है, अब हम इसकी दूरी को मुम्बती से कम करते हुए इसे 19 इंच पर रखते हैं, अब देख सकते हैं कि इस चाया के आकार में परिवर्तन हो गया, ये चाया अब थोड़ी बड़ी नजर आने लगी, हम इस केल की सायता से इसको नापते हैं, ये चाया की लंबाई लगभग 6 इंच हो गई है, अब हम इसे 17 पर रखते हैं, जब हमने पैंसिल को 17 पर रखा, मतलब मुम्बती से इसकी दूरी कम की, तो चाया के आकार और भी बढ़ गया, इसको हम नापके देख सकते हैं, अब चाया लगभग 7 इंच की हो गई है, इसी प्रकार यदि हम पैंसिल की दूरी को मुम्बती से बढ़ाएं, अब हम इसको 23 पर रखें, तब हम देख सकते हैं, कि इसकी छाया छोटी हो गई है, हम इसे नाप भी सकते हैं, 21 इंच पर रखने पर 5 इंच थी, और हमने अब 23 इंच पर रखा है, तो इसकी आकरिती जंबाई लगभग 4 इंच हो गई है, तो इस प्रकार हम देख सकते हैं, कि पैंसिल को मुम्बती से दूर और पास करने पर इसकी छाया में भी परिवर्तन होता है, यदि हम पैंसिल को स्थिर रख दे, 15 पर रख दे, और हम इस वाइट शीट को आगे या पीछे की और करें, तबी भी छाया में परिवर्तन होगा, यदि मैं इस ड्राइंग शीट को आगे की और बढ़ाती हूँ, मैं इसे 21 पर रखती हूँ, तो इसकी छाया छोटी हो रही है, हम नाप के देखते हैं, अभी इसकी छाया है लगभग 6 इंच, और यदि हम इसे दूर रखें, यदि हम इसे 27 इंच पर रखें, तो इसकी छाया लंबी हो गई है, और यदि हम इसे मापें, तो इसकी लंबाई लगभग 8 इंच हो गई है, इसी तरह से यदि हम मुमबत्ती को भी आगे या पीछे करें, तब भी भी छाया क्याकार में परिवर्तन होगा, इस प्रकार हम कह सकते हैं कि हम जह मुमबत्ती की स्थिती में परिवर्तन करें, जह पैंसिल की स्थिती में परिवर्तन करें, या ड्रॉइंग शीट की स्थिती में परिवर्तन करें, इस छाया क्याकार में परिवर्तन होता रहेगा, तो देखा बच्चों आपने, कि यदि हम मुमबत्ती, पैंसिल य में किसी में भी परिवर्तन करते हैं तो छाया के आकार में परिवर्तन हो जाता है वस्तू का आकार और उससे श्रोत की दूरी का अनुपात छाया का आकार और उससे श्रोत की दूरी का अनुपात बिलकुल बराबर होता है